Hello dosto, Hindi Android tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको मोबाइल की तीन secret सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा जो सभी मोबाइल चलाने वालों को पता होना चाहिए। अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल को बच्चों के हाथ में देते हैं यूट्यूब पर वीडियोस देखने के लिए, प्ले स्टोर से गेम डाउनलोड करने के लिए, तो ये तीनों ही setting दोस्तों आपको फोन में करके रखना चाहिए ताकि जाने अनजाने में गलती से भी आपके बच्चे यूट्यूब पर कोई भी गंदी वीडियो सर्च ना कर पाए और ना ही यूट्यूब खुद उन्हें कोई 18 प्लस कोई गंदी वीडियो सजेस्ट करे। इसी तरह से प्ले स्टोर में भी आपको कुछ सेटिंग्स करके रखना चाहिए ताकि जाने अनजाने में गलती से भी आपके बच्चे प्ले स्टोर से कोई भी गंदी गेम, कोई ऑनलाइन डेटिंग एप्लीकेशन डाउनलोड ना कर पाए। जी हाँ दोस्तों, ये तीनों ही setting बहुत ही जरूरी है आपके फोन में, आपको ऑन करके रखना चाहिए ताकि आपके बच्चे किसी भी तरह की गंदी वीडियो से, किसी भी तरह की 18 प्लस वीडियो से सेफ रहे, उन्हें ना देख पाए। तो अगर आप जानना चाहते हैं कौन सी है ये setting, तो आप इस video को एंड तक देखिए। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों video को लाइक कर दीजिए। अगर आप नए हैं तो यहां पर क्लिक करके channel को Subscribe कर लीजिए, साथ में इस बेल आइकन को दबाकर इसे ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। और दोस्तों आपको नीचे आकर एक कमेंट भी कर देना है, वेरी गुड। इतना काम करके दोस्तों आप जरूर से मुझे सपोर्ट कीजिए। तो चलिए हम video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहली setting करने के लिए आपको जाना है यूट्यूब एप्लीकेशन में, इसके बाद आपको जाना है सेटिंग्स में, इसके बाद यहां पर आपको जाना है जनरल में, और यहां पर दोस्तों आपको एक setting मिलेगी रेस्ट्रिक्टेड मोड। आपको इस setting को ऑन कर देना है। इस setting को ऑन करने के बाद अब कोई भी बंदा अगर यूट्यूब एप्लीकेशन के अंदर कोई भी 18 प्लस वीडियो सर्च करेगा तो वहां पर कोई भी ऐसी वीडियो नहीं आएगी, कोई भी गंदी वीडियो सर्च करने पर शो नहीं होगी। ना ही दोस्तों यूट्यूब खुद से कोई गंदी वीडियो, कोई 18 प्लस वीडियो शो नहीं करेगा होम पेज पर। जिस तरह से यहाँ पर वीडियोस दिखाई देती है, यहाँ पर किसी भी तरह की गंदी और ऐसी वैसी वीडियो शो नहीं होगी। तो अगर आप अपने मोबाइल को अपने बच्चों के हाथ में देते हैं कार्टून वगैरह देखने के लिए, तो आप इस setting को जरूर से ऑन कर दीजिए। दोस्तों दूसरी setting करने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है, इसके बाद ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक करना है, इसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करना है, इसके बाद यहां पर आपको एक setting मिलेगी पेरेंटल कंट्रोल्स, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां से आपको इस setting को ऑन करके अपना एक पासवर्ड यहां पर सेट कर देना है और आपको इस पासवर्ड को बच्चों को नहीं बताना है, ठीक है। इसके बाद आपको एप्स एंड गेम्स पर क्लिक करना है तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर जो ये लिखा हुआ है ये सब एज है, थ्री प्लस सेवन प्लस, तो आपको देखना है कि आपके घर में किस एज के बच्चे हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके घर में सेवन प्लस एज के बच्चे हैं तो आपको इसे सेवन प्लस पर सेट कर देना है और यहां से सेव कर देना है। अब दोस्तों क्या होगा, प्ले स्टोर के अंदर सेवन प्लस एज के मुताबिक ही गेम और ऐप्स दिखाई देगी। कोई भी गंदी ऐसी वैसी ऑनलाइन डेटिंग ऐप्स, कोई भी गंदी ऐप्स या गेम प्ले स्टोर में शो नहीं होगी। दोस्तों तीसरी setting करने के लिए आपको जाना होगा Facebook में। दोस्तों जब भी हम Facebook यूज करते हैं तो Facebook में दोस्तों वीडियो जो होती है वो ऑटोमेटिक प्ले हो जाती है। अब ऐसे में अगर हम Facebook यूज कर रहे हैं और हमारे साथ में बच्चे हैं और दोस्तों कोई अचानक से गंदी वीडियो आ जाती है जो ऑटोमेटिकली प्ले हो जाती है तो अच्छा नहीं लगता है। तो अगर आप चाहते हैं Facebook पर भी वीडियो ऑटोमेटिक प्ले ना हो तो इसके लिए आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है, नीचे आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है, फिर से आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको सबसे नीचे यहाँ पर आ जाना है। यहाँ आपको एक setting मिलेगी मीडिया एंड कॉन्टेक्ट्स, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक setting मिलेगी ऑटो प्ले, आपको इस पर क्लिक करके नीचे यहाँ पर नेवर ऑटो प्ले वीडियोस पर इसे सेट कर देना है। अब दोस्तों क्या होगा, अगर आप Facebook पर जब भी कोई वीडियो देखेंगे वो ऑटोमेटिक प्ले नहीं होगा, यानी कि अगर आप Facebook यूज कर रहे हैं, इस तरह से स्क्रॉल कर रहे हैं तो वीडियो जो है दोस्तों वो ऑटोमेटिक प्ले नहीं होगा। जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो ही वीडियो प्ले होगा। इस तरह से दोस्तों अगर आप बच्चों के साथ बैठे हैं, Facebook यूज कर रहे हैं तो कोई भी गंदी ऐसी वैसी वीडियो जो है वो ऑटोमेटिक प्ले नहीं होगी। तो ये तीन setting दोस्तों आप जरूर से अपने फोन में ऑन कर लीजिए अगर आप अपने बच्चों के सामने मोबाइल को यूज करते हैं या फिर अपने मोबाइल को बच्चों के हाथ में देते हैं यूट्यूब पर वीडियोस देखने के लिए या फिर प्ले स्टोर से गेम डाउनलोड करने के लिए। तो दोस्तों अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो सबसे पहले इस video को व्हाट्सएप और Facebook पर शेयर कर दीजिए ताकि और भी लोग इन setting के बारे में जान पाए। video को लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाकर इसे ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। और दोस्तों आपको नीचे आकर एक कमेंट भी कर देना है वेरी गुड। इतना काम करके दोस्तों आप जरूर से मुझे सपोर्ट कीजिए। तो मिलते हैं दोस्तों अगली video में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you.